नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर नरेंद्र मल्होत्रा, स्त्री रोग विशेषज्ञ, एंटी एजिंग में specialist, Ujala Cygnus Rainbow Hospital Agra से, और कई संस्थाओं का पूर्व अध्यक्ष रह चुका हूँ। आज WHO के 7 अप्रैल वर्ल्ड हेल्थ डे पे हम एजिंग लोगों से जो 50 से ऊपर हैं और 60 के करीब पहुँच रहे हैं, उनसे आज कुछ बात करें। पहली बात तो यह है कि 60 से ऊपर आपकी उम्र पहुँचती है तो आप बहुत शुभ है, लकी हैं, क्योंकि 100 में से 11 लोग ही 60 की उम्र क्रॉस करते हैं और सिर्फ 7 लोग ही पैंसठ और 70 की उम्र क्रॉस करते हैं। So all the best to all those who have reached the age of 60 in this world today. So कुछ 10 मंत्र हैं जो आपको एजिंग के लिए अपने जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी उसका आपको ध्यान रखना है। पहला मंत्र है कि प्यास लगे ना लगे, प्यास से ज्यादा आप हर समय पानी पीजिए। कम से कम 2 लीटर पानी दिन में पीना जरूरी है। तो पानी पीना बहुत जरूरी है, पानी पीने से आपका बॉडी स्वस्थ रहती है। दूसरा मंत्र या दूसरा सुझाव है कि शरीर में जितना भी हो सके उतना काम करिए, लेटे और लेजी बॉय की तरह नहीं रहिए। आप लेजी रहेंगे, शरीर को नहीं हिलाएँगे, मूवमेंट नहीं करेंगे तो आपकी सब चक्का जाम हो जाएगा। तो चलिए, तैरिए, किसी भी तरह का काम करिए, खेल खेलिए, थोड़ा बहुत फिजिकल एक्टिविटी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा टिप, टिप या तीसरा मंत्र है कि खाना कम खाइए, खाना उतना ही खाइए जो शरीर के लिए जरूरी है, और eat to live not live to eat, ये मंत्रा बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। और इसमें भी पौष्टिक आहार खाना है, नियंत्रित प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट कम करना है। अगर आप 2 हफ्ते चैलेंज में चीनी और मीठा कम कर देते हैं तो आपके चेहरे पे सूजन, बॉडी पे सूजन सब चली जाएगी, आप बहुत स्वस्थ और एक्टिव फील करेंगे। तो कार्बोहाइड्रेट लेस, प्रोटीन ज्यादा, स्पेशली रात में। रात में कार्बोहाइड्रेट खाना बंद कर दीजिए। बड़ा सा दाल का कटोरा, इतना सा सैलेड, अगर आप नॉन वेज हैं तो चिकन और फिश खाइए, अदरवाइज वेजिटेरियन प्रोटीन भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। जो चौथी हमारी हिदायत है या चौथा मंत्र जो है हमारा, वो है कि वाहन का प्रयोग कम से कम करें। अगर आपको एक कोने तक 100 मीटर या 200 मीटर जाना है तो पैदल जाइए, अगर पॉसिबल है तो साइकिल चलाइए। So walk till you can and as much as you can. जब आप अगर कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में काम करते हैं, पैदल सीढ़ियों पे चढ़िए, लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं करिए। स्टेशन पे एस्केलेटर पे नहीं, सीढ़ियों से या रैंप से जाइए। सो कम से कम वाहन, एलिवेटर और लिफ्ट का इस्तेमाल करना, ये आपको स्वस्थ रखेगा।
पांचवा जो हमारा नुस्खा है कि आप, आप आपको गुस्सा नहीं होना है, आपको अपने गुस्से पे कंट्रोल करना है। तो गुस्से पे कैसे कंट्रोल करेंगे? कम बोलिए, बोलने से पहले सोचिए, क्योंकि जवान कभी-कभी माइंड से तेज चलती है और अगर तेज चलेगी तो गुस्सा और चिड़चिड़ापन निकलेगा। अपने कमरों में, अपने काम की जगह पे बहुत बड़ा पोस्टर लगाइए, नो एंगर जोन, जिससे अगला देखने वाला भी कहे कि एंगर जोन नहीं है, यहाँ गुस्सा नहीं होना है, और आपको भी बार-बार याद दिलाता रहेगा कि गुस्सा नहीं होना। छठा हमारा मंत्र है कि धन का मोह छोड़ दीजिए। उतना ही धन कमाना जरूरी है जितना जीने के लिए जरूरी। तो don't run after money, let money run after you. क्योंकि आपके पा, आ, पास जो आ, लोग जुड़े हुए हैं, अगर आप धन पे ज्यादा ध्यान देंगे तो आप उनको इग्नोर करेंगे, तो उनके साथ मिलजुल के रहना बहुत जरूरी है। And seventh mantra is that do not get upset if you do not get something which you want. तो कोई भी चीज, जैसे मेरे को मर्सिडीज खरीदनी है और आप नहीं खरीद पा रहे तो उसके लिए आप खेद महसूस नहीं करिए, अपने को कोसिए मत और उस चीज को अनदेखा करिए और उस चीज को भूल जाइए। आठवां मंत्र हमारा, जैसे हमने बा, बात करी थी, धन, पद, शक्ति, सौंदर्य, जाति, प्रभाव, ये सब चीजें जो है आपका अहंकार बढ़ाती हैं। सो अहंकार और ईगो को आपको त्यागना है। उसको त्यागने के लिए इन चीजों पे आपको कंट्रोल रखना है, विनम्रता रखनी है, लोगों के साथ प्यार से बात करना है, सबके साथ हंसी खुशी से जीना है, तभी आपका जीवन स्वस्थ और हेल्दी रहेगा। नौवां मंत्र हमारा है या नौवां टोटका है कि अगर आपके बाल सफेद हो जाते हैं तो ये मत सोचिए मैं बूढ़ा हो गया और उसको डाई करूंगा और ये करूंगा और ये सब चीजें करने के लिए। आप आशावादी बनिए, उम्र में बाल सफेद होते हैं फिर भी आशा रखिए, स्मृति के साथ जिए और यात्रा करिए, आनंद लीजिए जब तक आपके घुटने चल रहे हैं, खूब घूमिए, सब जगह फैलिए, प्यार से रहिए। बुढ़ापे, सफेद बाल को बुढ़ापा नहीं समझिए और उसको जिंदगी को मत त्यागिए। और हमारा लास्ट या टेंथ मंत्र है, टेन पॉइंट जो है या निर्देश है, वो है आप अपने छोटों से बहुत प्यार करिए, सहानुभूति रखिए और मिलजुल के स्नेह से उनके साथ रहिए, क्योंकि कभी-कभी छोटे लोग भी आपको बहुत कुछ सिखा सकते हैं। और अपने आप को छोटा मत समझिए, वो अहंकार कि मैं बड़ा हो गया, मेरी सबको हाथ जोड़ के या पैर छू के इज्जत करनी है, आपको भी उतनी इज्जत देनी है और हंसते रहना है, खुशी से रहना है। बिना बात के सब कोई जा रहा है उसको हेलो बोलिए, स्माइल करिए, देखिए आपकी जिंदगी कैसे बदलती है। सो ये है हमारा उम्र में बढ़ते हुए लोग, पुरुष या महिलाएं 50 से ऊपर जाते, इवन 40 से ऊपर जाते, उनके लिए ये 10 मंत्र। आइए हम लोग ये मंत्र फॉलो करें और ये डब्ल्यू एच ओ का जो seventh April world health day है, इस पे हम लोग अपना खुशहाल और हेल्दी जीवन बिताएं। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, हेल्दी रहिए।